तो namshakar dosto, स्वागत है आपका अपने YouTube channel banking Sitara में। दोस्तों, सहारा इंडिया को निवेशक का पैसा लौटाना होगा बारह परसेंट ब्याज के सहित। दोस्तों, आदेश जारी हुआ, मुकदमे का खर्च भी देना होगा। तो दोस्तों, आपको बता दें कि बहुत बड़ी न्यूज़ निकल करके आई है। जो हमारे पीड़ित भाई मुकदमा दर्ज करवाए थे जिला कलेक्टर ऑफिस पे या मजिस्ट्रेट ऑफिस पे या फिर अपने नज़दीकी थाना पे जाकर के शिकायत दर्ज करवाए थे या फिर कोर्ट में शिकायत दर्ज करवाए थे, उनका खर्च भी देना होगा। ये देखिए, इसमें सहारा इंडिया के निवेशकों का पैसा लौटाना है बारह परसेंट ब्याज के सहित। दोस्तों, पीड़ित निवेशकों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल करके आई है कि हाँ मतलब पटना हाईकोर्ट ने यह मुकदमे का जो है सुना दिया है कि हाँ मतलब जो खर्चा है वो देना पड़ेगा। तो दोस्तों, कहीं ना कहीं आपको बता दें, भुगतान को लेकर के बहुत बड़ा न्यूज आया है कि हाँ मतलब हर जगह धरना प्रदर्शन चल रहा है, आंदोलन चल रहा है, मुकदमा दर्ज हो रहा है। दोस्तों, आपको बता दें, दर्जनों से ज़्यादा अधिक मुकदमा दर्ज हो गए हैं और इस मुकदमा के कारण ही जो है हम लोगों का पैसा मिलेगा। तो दोस्तों, बहुत बड़ी न्यूज निकल करके आई है। यह न्यूज मैंने जैसे ही पता किया कि हाँ मतलब बारह परसेंट ब्याज के सहित पीड़ित निवेशकों का पैसा वापस किया जाएगा, मुकदमे का खर्च जो है वह वो भी वापस किया जाएगा। तो मैंने सोचा कि हाँ मतलब अपने भाई लोगों को बता दूं। दोस्तों, हर जगह यह तैयार हो गया है, हर जगह यह आदेश जारी हो गया है, हर जगह हर राज्य में हर सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला ले लिया है, सुना दिया है कि हाँ मतलब अब जा कर के भुगतान जो है वह बहुत ही जल्द होने वाला है। आप लोग चिंता मत करिए, बस इसी तरीके से धैर्य बना करके एक साथ एकजुट होकर के चलिए। और जो हमारे भाई लोग सोच रहे थे कि हाँ मतलब इकतीस मार्च वाला दिखा दिया जाए, तो उन लोगों को बता दूं कि हाँ मतलब इकतीस मार्च वाला भी दिखा देंगे। कटिंग जो मिला है कि हाँ इकतीस मार्च को भुगतान होगा, वह कटिंग भी आप लोगों को हम लगा करके दिखा देंगे कि हाँ मतलब इकतीस मार्च तक भी भुगतान का आदेश आया है। दोस्तों, बहुत ही बड़ी न्यूज निकल करके आई है सुप्रीम कोर्ट के तरफ से। तो हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, बेल आइकन घंटे का निशान दबा के प्रेस करिएगा दोस्तों।